पहले बच्चों को सुबह उठना सिखाएँ। अपनी दिनचर्या ऐसी करें, दस बजे तक सो ही जाएँ। तो ग्यारह, बारह, एक, दो, तीन, चार, छह घंटे हुए। हम करें और एक घंटे सो लें, सात घंटे अगर सो ले तो पाँच बजे जग जाएँगे। तो हमें लगता है कि सूर्य उदय के घंटा भर पहले जग गए, एक घंटा मतलब लगभग छह बजे सूर्य उदय होते होंगे, तो पाँच बजे सबसे पहले उठे। सबसे पहले उठ करके दो चार भगवान नाम लेना सिखाए। हम कह रहे हैं माला नहीं, राधा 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 राधा, बस। फिर धरती के पैर छुए, फिर उठकर माता पिता के चरणों को स्पर्श करे, जो बुज़ुर्ग जन है, बड़े जन है, सबके चरणों को प्रणाम करे। फिर जल पिए, जो बासी मुँह जल है ना, वो उदर के बहुत से रोगों को नष्ट करता है, ब्रह्मचर्य की पुष्टता करता है। फिर थोड़ा टहल कर शौच जाए, फिर स्नान आदि करे, फिर दस मिनट दंड बैठक, बच्चे हैं ना, दस मिनट आसन और दस मिनट बैठकर प्राणवायु का संशोधन, अनुलोम विलोम, ऐसे मतलब तीस मिनट वो समय इसमें लगावे। फिर इसके बाद जैसे हम शास्त्र स्वाध्याय करते हैं, वैसे अपने वो दिनचर्या में जो स्कूल में पढ़ाया गया है बिल्कुल स्मृति में बैठ जाएगा, स्मृति में। और आज का जो खान पान है वो चाउमीन, पिज्जा, बर्गर, ये सैंडविच, ये जो चीजें हैं ये उनकी आंतों को कमजोर करेंगे, उनकी बुद्धि को गिराएँगे, क्योंकि अपवित्र और गरिष्ठ वस्तुएँ स्वाद में तो अच्छी लगती हैं, लेकिन ये स्वास्थ्य के लिए या बुद्धि पवित्रता के लिए बिल्कुल हानिकारक हैं। छोटे-छोटे बच्चे इन्हीं को खा रहे हैं।